नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. मैं हूं आपके साथ अनुराधा तुरान। हरियाणा की मनोहर सरकार ने पिछले साल स्थानीय लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण की घोषणा की थी। आज पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने इस आदेश पर रोक लगा दी है। सरकार की अधिसूचना के तहत प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए 75% आरक्षण दिया जाना था। हरियाणा सरकार का यह आदेश 15 जनवरी 2022 से लागू किया गया था। इंडस्ट्रियल एसोसिएशन ने इस कानून के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका लगाई थी। याचिका में कहा गया है कि हरियाणा सरकार का यह फैसला योग्य लोगों के अधिकारों का हनन है। यह फैसला उन पढ़े लिखे युवाओं के अधिकारों का हनन है जो कि अपनी अक्षमता के आधार पर देश के किसी भी हिस्से में नौकरी करने के लिए आज़ाद हैं। एसोसिएशन के वकील ने कोर्ट में कहा कि ये कानून लागू होने से प्राइवेट सेक्टर को नुकसान होगा और हरियाणा में अराजकता की स्थिति पैदा हो सकती है। ऐसी स्थिति में बाहर से आए लोगों को यहां से पलायन करना पड़ सकता है। इंडस्ट्रियल एसोसिएशन के वकील की दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने इस फैसले की समीक्षा को जरूरी माना और फिलहाल इस पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं के तर्क पर सहमति जताई कि प्राइवेट सेक्टर में योग्यता और कौशल के आधार पर लोगों को नौकरी दी जाती है। अगर निजी कंपनियों से कर्मचारियों को चुनने का अधिकार ही छीन लिया जाएगा तो वे अपने कारोबार को आगे कैसे बढ़ा पाएंगे। हरियाणा में सरकार की सहयोगी दुष्यंत चौटाला की जननायक जनता पार्टी ने चुनाव में स्थानीय लोगों को प्राइवेट नौकरियों में 75% आरक्षण का वादा किया था। पिछले दिनों सीएम मनोहर लाल ने दुष्यंत चौटाला के इस वादे को पूरा करते हुए इसे अमल में लाने पर मुहर लगा दी थी। हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि इस कानून के आने से निजी क्षेत्र में कंपनियों, संस्थानों, ट्रस्टों, सोसाइटियों और राज्य में स्थापित उद्योगों में राज्य के युवाओं को नौकरियों में प्राथमिकता दी जाएगी। 15 जनवरी 2022 से लागू हुए इस कानून के तहत श्रम विभाग ने एक हेल्पलाइन नंबर के साथ एक समर्पित पोर्टल भी बनाया है। नए कानून के तहत कंपनियों को अब अपनी रिक्तियों को इस पोर्टल पर दिखाना होगा। सरकार इस पर नजर रखेगी। हालांकि अब आए फैसले के बाद सरकार बैकफुट पर आ गई है। अब आपको बताते हैं कि इसमें प्रावधान क्या है। यह कानून 10 से ज्यादा कर्मचारियों वाली फर्मों पर लागू होगा। निजी कंपनियों को 3 महीने के अंदर सरकार के विशेष पोर्टल पर 50,000 से कम वेतन वाले पदों की जानकारी देनी होगी। नौकरी कर रहे लोगों पर इस कानून का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। कानून नई नौकरियों और खाली पदों पर लागू कानून की पालना कराने वाले अधिकारी के खिलाफ नियोक्ता सरकार से ही शिकायत कर सकेगा, कोर्ट से नहीं। फिलहाल पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने इस प्रावधान पर अभी रोक लगा दी है और राज्य सरकार को नोटिस जारी कर इस मामले में जवाब मांगा है।